अब हम देखते हैं कि data preprocessing में कौन-कौन से स्टेप होते हैं और जो हमने पिछले लेक्चर में देखा है उसकी समरी क्या क्या है। Let's see here, let's see here. Number one, यहाँ पे आपने पहला काम जो करना है data cleaning के अंदर, आपको भी पता है, मिसिंग वैल्यूज़ को हैंडल करना, मिसिंग वैल्यूज़, ठीक है। मिसिंग वैल्यूज़ के रोले तो आपको पता ही है कितने होते हैं, ये मैंने पिछले लेक्चर्स में भी काफ़ी दफ़ा आपको बता दिया है। सो मिसिंग वैल्यूज़ को फिर आपने करना है smoothing noisy data. Noisy data से मुराद होता है कि जो डेटा स्कैटर्ड है उसको एक लाइन में लेके आना। जैसे कोई बच्चे लड़ रहे हो ना, नॉइज़ कर रहे हो या शोर डाल रहे हो, तो अम्मा आती हैं एक ही मारती हैं टका के, वो सारे स्मूथली बैठ जाते हैं। तो आपने डेटा को टका के सीधा करना है, किस तरीके से टेक्निक्स हम देखेंगे। नंबर थ्री इसी के अंदर जो होगा वो होगा जी हमारा आउटलायर से डील करना, ठीक है। एंड फिर हमारे पास नंबर फोर होगा इन इनकंसिस्टेंसीज को देखना। अक्सर औकात यूनिट ख़राब होता है डेटा के अंदर और there are many other things जो हम data cleaning के अंदर और भी देखते हैं, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब चलते हैं डेटा इंटीग्रेशन के अंदर, सॉरी यस डेटा इंटीग्रेशन के अंदर। तो मैं इसको ग्रीन कलर के अंदर लिख देता हूँ, थोड़ा सा बढ़ा के लिखता हूँ ताकि आपको समझ आए कि हम क्या कर रहे हैं डेटा इंटीग्रेशन के अंदर। इसमें हम डेटा इंटीग्रेट करते हैं जैसे नाम बता रहे हैं। नंबर दो, हम इसी के अंदर डेटा के डुप्लीकेट्स वगैरह भी देखते हैं, और अगर हमारा डेटा एक ही बंदे ने कलेक्ट किया है तो डेटा डुप्लीकेट्स यहाँ पे आ जाएंगे, यानी कि डेटा अगर एक ही है, चेक ज़रूर करने हैं आपने डुप्लीकेट्स, ठीक है। जो रिडंडेंसीज होती हैं उनको आप दे, देखना होता है, ठीक है। और इसके बाद आप डेटा को मर्ज करते हैं, डेटा मर्जिंग इसके अंदर आएगा, यानी कि अगर दो तीन लोगों ने किया तो उसको इंटीग्रेट करने को हम मर्जिंग भी बोलते हैं। तो हमारे पास ये एक और टर्म इसकी यूज़ होगी, डेटा कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन। ये स्टेप हो गया जी हमारे पास डेटा इंटीग्रेशन के। फिर चलते हैं जी डेटा ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ। अब इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट करके ब्लू कलर के अंदर लिख देता हूँ, ठीक है। डेटा ट्रांसफॉर्मेशन में हम क्या करते हैं, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन में हम डेटा को स्केल करते हैं या डेटा को नॉर्मलाइज करते हैं, या नंबर थ्री पे हम क्या करते हैं, डेटा को ट्रांसफॉर्मेशन में हमने और क्या करना है, एग्रीगेट कर सकते हैं डेटा को, एग्रीगेट, और फिर हम डेटा को जनरलाइज भी करते हैं, generalize, and then we also make higher level concepts, कॉन्सेप्ट्स। ठीक हो गया जी। तो ये हमारे पास डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर काम होते हैं। फिर आ जाते हैं जी डेटा रिडक्शन के अंदर। इसको मैं लड्डू पीले कलर के अंदर दोबारा लेके आता हूँ। लड्डू पीला कलर तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो पता कर लें। <laughs> सो लेट्स सी, इसमें हम करते हैं जी dimensionality reduction, dimensionality reduction. Number two is numerosity reduction, numerosity reduction. Number three is data compression. ठीक हो गया। तो इन तीन चीज़ों से हमारे पास क्या होता है, डेटा जो है वो रिड्यूस हो जाता है। Last but not the least is data discretization. इसी को मैं यहीं पे लिख देता हूँ। डेटा डिस्क्रीटाइजेशन में कौन-कौन से पॉइंट आते हैं। सबसे पहले कि आप न्यूमेरिकल को कैटेगरी में कन्वर्ट करते हैं, न्यूमेरिकल टू कैटेगरीज, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है, आपके पास जो, अ, कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो डिफरेंट किस्म के कॉन्सेप्ट्स होते हैं। इसमें हम बिनिंग करते हैं और डिफरेंट किस्म के आप क्लस्टर एनालिसिस भी कर सकते हैं, क्लस्टर्स बनाते हैं चीज़ों के, ठीक है। And then there are many other things. और इसको मैंने डेटा डिस्क्रिटाइजेशन को डेटा इनकोडिंग के लिए भी बोला था, वो रिडक्शन के अंदर आती है इनकोडिंग, यहाँ पे इनकोडिंग यहाँ पे आ जाएगी। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, बिनिंग करते हैं। This is different than this, okay. लें जनाब, तो ये आपके पास data preprocessing की समरी है। और क्यों ज़रूरी है data preprocessing, मैंने आपको पहले बता दिया। जितनी अच्छी data preprocessing होगी उतना डेटा आपका अच्छे से परफॉर्म करेगा। होपफुली आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि data preprocessing के स्टेप क्या हैं। I will repeat once. Data preprocessing में data cleaning है, इंटीग्रेशन है, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन है, डेटा रिडक्शन एंड डेटा डिस्क्रिटाइजेशन है। मिसिंग वैल्यूज़ के रोल है, smoothing, noisy data, outlier reduction, inconsistencies वगैरह को देखना, डुप्लीकेट्स को देखना, ये आ जाता है क्लीनिंग में। इंटीग्रेशन में integration, duplicate removal, merging and consolidation. Data transformation में scaling, normalization, aggregation, generalization and hierarchical level concepts को, हायर लेवल कॉन्सेप्ट्स को जो आप देखते हैं। फिर आ जाता है रिडक्शन के अंदर dimensionality reduction, numerosity reduction and data compression. Data discretization के अंदर आ जाता है जनाब न्यूमेरिकल से कैटेगोरिकल वेरिएबल, बिनिंग, क्लस्टरिंग और बाकी टेक्निक्स को हम यूज़ करते हैं।
These are the concepts जो data preprocessing के अंदर ज़रूरी हैं। अगर आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि यार किसी बड़ी कंपनी के अंदर अगर एक डेटा साइंटिस्ट या जूनियर लेवल के डेटा साइंटिस्ट या बिगिनर लेवल के जो ज्वाइन करते हैं, उनका पहला काम data preprocessing होता है। अगर आप इसको अच्छे से समझ लेते हैं, यही एक्सप्लोरेटरी data analysis है, इसी के अंदर ही आप डेटा रैंगलिंग को समझेंगे और डेटा के जितने भी Pre-processing के स्टेप हैं ये आपको डेटा के साथ आशना करवाते हैं। और हर कंपनी का डेटा मुख्तलिफ होता है, इस वजह से वो हर कंपनी के जो डेटा साइंटिस्ट जिसको रिक्रूट करते हैं वो, वो पहले डेटा पकड़ाते हैं उसे, उसे कहते हैं लो भी देखो इस डेटा में क्या तुम्हें समझ आई। उससे क्या होता है, आपको कंपनी के एम्स, ऑब्जेक्टिव्स और बाकी चीज़ों का पता चलता है। That is why people are actually investing more time in data learning, जिसको हम data preprocessing भी बोलते हैं, ताकि उनका मॉडल अच्छे से परफॉर्म करे। अगर आपको डेटा का ही नहीं पता होगा तो जनाब आपकी फाइनल प्रोडक्ट कैसे ठीक होगी? क्यों? क्योंकि data science का रॉ मटेरियल होता है डेटा, और अगर आपका रॉ मटेरियल ही ख़राब आ गया है उससे आप प्रोडक्ट कितनी की रिफाइन बना सकते हैं? Just imagine about that. समझ आ गई बात की? तो अगर आपको data preprocessing सीखनी है, अपकमिंग लेक्चर्स के अंदर ये सब कुछ मैं आपको सिखा रहा हूँ। अगर आपने लाइक नहीं किया तो अभी कर दें, शेयर नहीं किया तो वो भी कर दें, सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दें। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में आ रहे हैं।